ओम स्री गनेशा है नमा दोस्तों ओम गनपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात कने वाले हैं 14 अक्टूबर गुरुवार आज के मितुन रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की मेहत्पून जानकारी भी हम आपको देंगी और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाई भी बताएंगी दोस्तों वीड पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज ओफिस में आपके काम को लेकर बोस आपकी तारीफ करेंगे साथी कामकाजी महिलाओं के लिए दिन रहत पूर रहेगा साथी साथ आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत होगा किसी तरह में खुसियां बनी रहेंगी साथी आप आज कोई नया काम करने की सोच सकते हैं जिससे आपको सफलता भी मिलेगी आफिस के काम समय से पूरे होने से अधिकारी आप से खुस रहेंगे साथी केरियर में आप नए आयाम इस्ताबित करेंगे सफलता आपके कदम चुमेगी किस तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगिटिव रहेगा आर्थिक नुकसान की संभावना बनी हुई है सकारात्मक और नकारात्म पहलों की अच्छे से जाच करें कारिये चित्में दूसरों की बातों पर विश्वास करने की बजाए सुएके निरिनाई पर फोकस करें करमचारियों की बीच विवाद की संभावना बन रही है सावधान रहें अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में धन से संबंदित लेन देन सावधानी पूरों करें वरना दूसरे आपका फाइदा उठा सकते हैं आपके लंबे समय से अटके विकारिया पूरे होने की संभावना है विवसाई में विकास के अवसर प्राप्त होंगे दिन अनुकुल रहेगा और कमाई की अच्छी संभावना है बिजनेस में कोई बड़ी डील संभाव है और विवसाई में कोई बड़ा आर्टिकलाब हो सकता है जियां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में किसी तरह के विवादों में पढ़ने से आपको बचना होगा साथ ही साथ पारिवारी खर्चों पर भी आपको कंट्रोल करना होगा किसी काम में परिवार वालों की राय आपके लिए बहतर साबित होगी आज जीवन साती के साथ मंदिर जाएंगे और घर परिवार में प्रेम और सुहादरपूर महाल बना रहेगा भाई बेनों से स्योग मिलेगा और माता पिता का सिर्वाद और सफलता और खुसी परदान करेगा पाजिवार के रिष्टे अच्छे रहेंगे जिया दोस्तो आपकी लव लाइप कैसी रहेगी जो रिष्टे अलग से हैं उनमें लोक मरियादा का पालन करें ऐसे रुष्टों से आज दूरी बना कर रखें दामपते जीवन में जीवन साथी से सहीयोग और समर्पन प्राप्त होगा जीवन साथी आपका हर कारिये में सपोर्ट करेंगे और सहता भी साथी जीवन साथी से प्रेमपूर महौल बना रहेगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में, स्वास्त के मामलों में दिन अच्छा सावित होगा कोई मोसम जनित सौास्ट समस्या उत्पन हो सकती है सावदान रहें, अपने स्वास्त को और भेतर बनाने के लिए नियमित योग करें, व्यायाम करें, प्रणाइम करें और स्वस्त रहें दोस्तों आज आप ये उपाए वश्य करें किसी विश्णु भगवान के मंदिर में एक पंचु मुखी नारियल अर्पित करें और 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम नमो भगवते वासु देवाए ओम नमो भगवते वासु देवाए इस पिरकार उपाय करने से आपकी मनो कामनाई सिग्र पूर्ण होंगी दोस्तों आप का दिन सुब और मंगल में हूँ